सहयोग और आपका
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। वाराणसी की gyanvapi masjid का सर्वे सोमवार को पूरा हुआ और इसकी रिपोर्ट कल कोर्ट में पेश की जाएगी। आपको बता दें कि इस सर्वे के बाद जो मस्जिद पक्ष है और जो हिंदू पक्ष है, दोनों ही पक्षों ने अपने अपने दावे पेश किए। आपको बता दें कि हिंदू पक्ष की तरफ से शिवलिंग पाए जाने की बात कही जा रही है और जो रिपोर्ट, जो सर्वे किया गया है उसकी रिपोर्ट सत्रह मई यानी कि मंगलवार को कोर्ट में पेश की जाएगी। हालांकि इससे पहले हिंदू पक्ष के वकील ने दावा किया है कि मस्जिद परिसर में बने कुएं में शिवलिंग मिला है। मुस्लिम पक्ष ने इस दावे को नकार दिया है। उधर वाराणसी प्रशासन कोर्ट का हवाला देकर इस मामले पर बोलने के लिए तैयार नहीं है। हालांकि इन सबके बीच उत्तर प्रदेश के डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा, सत्य को आप कितना भी छुपा लीजिए लेकिन एक दिन सामने आ ही जाता है। उधर A I M I M chief Asaduddin Owaisi ने पलटवार करते हुए gyanvapi masjid थी और कयामत तक रहेगी, इस तरह का ट्वीट किया है। तो अब दोनों के बीच ट्विटर वॉर भी शुरू हो गया है, जहां दोनों पक्षों में अपने अपने दावे किए जा रहे हैं। हिंदू पक्ष ने सर्वे के बाद दावा किया कि अंदर मंदिर के अवशेष मिले हैं, साथ ही साथ शिवलिंग मिला है और मुस्लिम पक्ष ने इसे नकारा भी है। और इस खबर में हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, सर्वे आज पूरा हो गया है gyanvapi masjid का और अब जो बातें कही जा रही हैं, जिस तरह से नारे लगाए गए, जिस तरह से जयकारे लगाए गए सर्वे के बाद और ये दावा किया जा रहा है हिंदू पक्ष की तरफ से कि अंदर शिवलिंग मिला है, क्या जानकारी है, क्या कुछ जानकारी निकल के सामने आ रही है, क्या कुछ देखा गया है ज्ञानवापी में?
की बातें सामने आ रही हैं कि हिंदू पत्रकार भी वहाँ बोले, वहाँ पर उद्घोष लगाया गया, नारे लगाए गए और कहा जा रहा है वहाँ पर शिवलिंग पाया गया। काफी बड़ा शिवलिंग है वहाँ पर, जो कि gyanvapi masjid के कुएं में पाया गया पानी के नीचे। तो यहाँ पर कहा जो कि शिवलिंग है वो नंदी बताई जा रही है कि नंदी प्रतिमा है वहाँ पर मलबे में उसके सामने शिवलिंग पाया गया है। और ये मस्जिद में वजू का स्थान, वजू का स्थान वो होता है जहाँ पर मुस्लिम धर्म के जो लोग हैं वो नमाज पढ़ने के पहले अपने हाथ पांवों को धोते हैं, उनको शुद्ध करते हैं। तो वजू के स्थान के पास ये शिवलिंग पाया गया है और ऐसे जो तरह जानकारी दे रहे हैं। हालांकि अभी ऐसी कोई सूचना नहीं स्पष्ट नहीं हो पाई है अभी कोई, क्योंकि वीडियोग्राफी के माध्यम से अभी किसी को जानकारी नहीं दी गई है, क्योंकि जो भी रिपोर्ट सौंपी जाएगी सीधे कोर्ट में सौंपी जाएगी। इससे पहले किसी भी सबूतों को कहीं भी नहीं, उनको जाहिर नहीं किया जाएगा, उनको बाहर नहीं लीक नहीं किया जाएगा। तो ऐसी व्यवस्था भी यहाँ पर बनाई गई है। और निश्चित रूप से यहाँ पर प्रशासन को भी कहा गया है कि मंदिर पर जो जो मस्जिद परिसर है वहाँ पर पूरी सुरक्षा रखें और उस एरिया को जहाँ पर इस तरह की बात कही जा रही है कि वह शिवलिंग पाया गया है वहाँ पर पूरी तरह से नाकेबंदी करके रखें और वहाँ पर किसी का ही प्रवेश जाना नहीं हो, वहाँ पर वर्जित कर दिया जाए और वहाँ पर पूरी तरह से मुस्तैदी लगाया जाए जिससे वहाँ पर कोई भी इंसान ना जा पाए, क्योंकि अब वहाँ का जो एरिया है वो सील कर दिया गया है जहाँ पर कि शिवलिंग होने की बात कही जा रही है।
जी
और निश्चित रूप से जहाँ पर मस्जिद की बात होती है, मंदिर की बात होती है, जहाँ धार्मिक इमारतों की बात होती है, वहाँ पर राजनीतिक चर्चा भी गर्म हो जाती है और चर्चाएं गर्म हो चुकी हैं। और इसी चर्चा के गर्म होने के चलते असदुद्दीन ओवैसी जो ए I am के प्रमुख है, उन्होंने पहला बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि बाबरी चली गई, अब ज्ञानवापी नहीं जाने देंगे। और आज उन्होंने फिर बयान दिया, उन्होंने कहा है gyanvapi masjid थी और कयामत तक रहेगी। उन्होंने बड़ा बयान दिया है। इस बयान को भी पलटवार करते हुए केशव प्रसाद मौर्य जो कि उत्तर प्रदेश के डिप्टी सी एम, उन्होंने कहा है कि सत्य छिपाया नहीं सकता है, जो होता है वो सत्य सामने आ जाता है और हमेशा ये स्पष्ट होता है कि सत्य ही सिद्ध है। तो इस तरह से जो ट्विटर वार है वो भी शुरू हो गया है, बयानबाजी का दौर भी शुरू हो गया है और निश्चित रूप से मामला गर्म है। अब कट जो रिपोर्ट है वो कोर्ट को सौंपी जाएगी, इसके बाद कोर्ट निर्णय करेगा कि क्या है साक्ष्य है, उसके बाद ही इसके जो मामले हैं, जो भी वीडियोग्राफी है उसको जग जाहिर यानी उसको मीडिया के सामने या जो पब्लिक के सामने, जनता के सामने, मीडिया के सामने या जो पब्लिक के सामने, जनता के सामने उसको दिखाया जाएगा।
जी गौरव, जिस तरह से दावे और वादे किए जा रहे हैं तो सबसे बड़ा सवाल ये भी उठता है कि जब अंदर सर्वे हो रहा था, वीडियोग्राफी हो रही थी, तो क्या अंदर जाने को परमिशन किसी को नहीं थी और साथ ही साथ जो भी वहां पे वीडियोग्राफी के दौरान चीजें देखी गई, जो भी साक्ष्य मिले हैं, तो उनको कोर्ट के सामने ही पेश किया जाएगा। तो जब वहां पे कोई मौजूद नहीं था तो इस तरह के दावे वादे क्यों किए जा रहे, कैसे किए जा रहे? जो भी याचिका करता थे वो इतने खुश क्यों नजर आ रहे थे?
देखिए, जो वहां पर बावन लोग, तिरपन लोग थे, हालांकि एक बार में हटा दिया गया था कि वो लगातार कहा जा रहा था कि वो यहाँ के वहाँ सूचना लीक कर रहा है। बावन लोग थे, पर जब जब किसी परिसर में वीडियोग्राफी होगी ड्रोन के माध्यम से होती है और अगर वहां पर जयघोष या जयकारे लगाए जाते तो निश्चित रूप से उनको लगता है कि हाँ कुछ ना कुछ वहां पर मिला है। और आदमी भले ही उसके वीडियोग्राफी के सबूत ना दे, कुछ बात ना करे, पर चर्चा के माध्यम से कुछ ना कुछ बात लीक हो जाती है। और इसी चर्चा के चलते ही वहां पर जो हिंदू पक्षकार है सोहनलाल मौर्य, सोहनलाल आर्य, उन्होंने कहा था कि वहां पर सबूत मिले हैं और वो सबूत जब जल्दी सबके सामने आएंगे। और निश्चित तरह से अभी शिवलिंग होने की बात वहां पर कही जा रही है, हालांकि स्पष्ट नहीं हो पाया है। तो निश्चित रूप से ये मामला अब आगे जाएगा, कोर्ट के माध्यम से इस मामले में कुछ फैसला आ सकेगा।
जी गौरव, याचिकाकर्ता ने ये भी कहा हिंदू पक्ष की तरफ से कि एक बार फिर हम कमीशन की मांग करेंगे और याचिका डालेंगे, यानी कि जो अभी और तथ्य छुपे हुए हैं उनकी जांच के लिए भी वक्त मांगा जाएगा, इजाजत मांगी जाएगी। तो क्या कोर्ट की तरफ से आगे भी जांच करने की इजाजत मिल सकती है कल?
जी बिल्कुल, आदेश दिए जा सकते हैं। अभी कोर्ट इस मामले के संज्ञान लेगा। देखिए, हंड्रेड परसेंट सर्वे वहां पर हो गया है। दो, दो दिन पहले चालीस परसेंट हुआ था, फिर कल चालीस परसेंट हुआ, आज बीस परसेंट सर्वे हो गया है। पर अभी भी कई कमरे ऐसे हैं जो कि मलबे से दबे हुए हैं।
जी
मलबे है, वहाँ मिट्टी है, वहाँ दीवारें हैं, तो वहाँ पर जब बेहतर तरीके से वहाँ पर जाया जाएगा और वहाँ पर खुदाई कराई जाएगी, मलबा हटाया जाएगा, कुछ तथ्य और सामने भी आ सकते हैं। तो निश्चित रूप से यहाँ पर हिंदू पक्षकार या जो हिंदू याचिका समिति जिन्होंने याचिका दाखिल की है वो भी जाकर यहाँ पर एक याचिका दाखिल कर सकते हैं कि सर्वे का और मोहलत बढ़ाई जाए और एक पूर्ण व्यापी वहाँ सर्वे कराया जाए, जिससे कि और स्थिति स्पष्ट हो पाए कि कौन कौन से और अवशेष है वहाँ पर मिलने बाकी है।
जी, जिस तरह से शांतिपूर्ण तरीके से ही दोनों ही, चाहे वो हिंदू पक्ष हो या मुस्लिम पक्ष हो, दोनों ने ही अपना अपना सहयोग दिया है। लेकिन अब जिस तरह से राजनीति शुरू हो गई, ओवैसी का जो बयान सामने आया है, उन्होंने अयोध्या के मामले से काशी के मामले को जोड़ दिया, इसको किस तरह से देखते हैं?
देखिए, असदुद्दीन ओवैसी का हमेशा से एक रहता है कि जो भी मामला होता है खासकर उत्तर प्रदेश में, तो वो चर्चाओं का बाजार गर्म करते रहते हैं और ऐसे ही उनकी अभी भी उनकी मंशा वही है। जिस तरह से अभी उन्होंने दो दिन पहले ही बयान दिया था कि gyanvapi masjid को हम नहीं जाने देंगे, बाबरी चली गई पर अब gyanvapi masjid को हम नहीं जाने देंगे। और फिर आज उन्होंने बयान दिया है, उन्होंने कहा है कि वहां पर gyanvapi masjid थी और कयामत तक रहेगी। तो यहाँ पर ओवैसी हमेशा, और हालांकि कई जो बात की गई, कई लोगों से बात की गई, कई पत्रकारों से बात की गई है, तो उनका कहना है ओवैसी का अपने बयान है, ओवैसी के बयानों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। उनके वो अपने समय समय पे इस तरह के उर्जबुल बयान देते रहते हैं, उन बयानों से हिंदू और मुस्लिम धर्म के लोगों का कोई ताल्लुक नहीं है, वो बयानबाजी देते हैं, बयानबाजी करते हैं, उससे हमारा कोई मतलब नहीं है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे। तो सीधे तौर पे कि ओवैसी और केशव प्रसाद मौर्य दोनों के बीच ट्विटर वॉर भी देखने को मिली, जहां एक दूसरे को जवाब देते हुए दोनों नजर आए हैं ज्ञानवापी मामले को लेकर। और अब सत्रह तारीख यानी कि कल मामला कोर्ट में जाएगा, यानी कि कोर्ट के सामने सारे साक्ष्य पेश किए जाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यूपी के दौरे पर आ रहे हैं, जहां प्रदेश आगमन पर पीएम मोदी सबसे पहले बुद्ध पूर्णिमा पर कुशीनगर में महापरिनिर्वाण स्थली पर बुद्ध की वंदना करने पहुंचेंगे और उसके बाद राजधानी लखनऊ में योगी मंत्रिमंडल के साथ महत्वपूर्ण बैठक करेंगे, जहां केंद्र सरकार की लोक कल्याणकारी नीतियों पर भी चर्चा होगी। योगी कैबिनेट के साथ मीटिंग के बाद पीएम नरेंद्र मोदी मंत्रियों के साथ डिनर मीटिंग भी करेंगे। डिनर का आयोजन सीएम योगी आदित्यनाथ के सरकारी बंगले पर होगा। पीएम के आगमन से पहले ही सभी मंत्रियों को लखनऊ पहुंच जाने के निर्देश दिए गए हैं। ये दूसरा मौका है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूपी के सीएम के साथ डिनर करेंगे। बता दें कि पीएम मोदी उत्तर प्रदेश के विकास और प्रदेश की कानून व्यवस्था और अधिक सुधार के लिए सरकार के जिम्मेदारों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दे सकते हैं। आपको बता दें कि पीएम के आगमन के चलते काफी तैयारियां भी की गई हैं, स्वागत के पोस्टर बैनर भी लगवा दिए गए हैं, साथ ही साथ तिरंगे रंग से सड़कों पे रोशनी भी देखने को मिलेगी, एल ई डी लाइट्स लगाने की योजना भी करी गई है। तो इससे पहले भी सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भोजन कर चुके हैं और आज भी डिनर करेंगे। उनके साथ साथ कई अधिकारी, आला अधिकारी मौजूद रहेंगे। आपको बता दें कि योगी कैबिनेट के मंत्री मौजूद रहेंगे इस डिनर में और अधिकारियों से मिलने से पहले, साथ ही साथ योगी कैबिनेट से मिलने से पहले वो बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर बुद्ध की प्रतिमा के पास जाएंगे और साथ ही साथ उन्हें नमन करते हुए भी नजर आएंगे।
और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनऊ आ रहे हैं, उनके आगमन के चलते क्या कुछ तैयारियां देखने को मिल रही है लखनऊ में?
देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी लुम्बिनी गए थे और लुम्बिनी में उन्होंने कई बड़े कार्यक्रम में शिरकत की। साथ ही साथ वहाँ पर माया देवी मंदिर में वहाँ पर गए थे। इसके अलावा आप जो तालाब है वहाँ का ऐतिहासिक तालाब, वहाँ का परिक्रमा भी की है। और बुद्ध की पच्चीस पच्चीस सौ छियासठवीं यानी दो हज़ार पाँच सौ छियासठवीं जयंती पर वहाँ गए थे। और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दूसरा नेपाल दौरा है। उससे पहले दो हज़ार चौदह में जब वो सत्ता की कुर्सी पर आसीन हुए थे, प्रधानमंत्री बने थे, तब भी वो नेपाल गए थे और आज वो दोबारा नेपाल गए हैं। और वहाँ पर उन्होंने उनकी जयंती पर वहाँ पर तमाम कार्यक्रम में शामिल भी हुए। साथ ही साथ वहाँ पर नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं शेर बहादुर देवा, उनके द्वारा उनका बहुत अच्छी तरह स्वागत भी किया गया। इसके अलावा कई बड़े कार्यक्रम में शामिल भी हुए। साथ ही साथ द्विपक्षीय वार्ता भी वहाँ पर हुई, जिसमें पाँच से छः अहम मुद्दों पर वहाँ पर चर्चा भी हुई है और साथ ही साथ सहमति भी बनी है। निश्चित रूप से बहुत अहम दौरा दौरा था उनका नेपाल का। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेपाल से लौटकर लखनऊ आने वाले हैं। लगभग लगभग छह बजे उनका लखनऊ पहुंचने का कार्यक्रम है, जिसके लिए तमाम तैयारियां करा ली गई हैं। और इन तैयारियों के चलते जो शहीद पथ है उसको पूरी तरह से रंग बिरंगी लाइटों से सजाया गया है। इसका प्रधानमंत्री यहाँ पर मुख्यमंत्री आवास यानी पार्क कर्जा मार्ग में आएंगे और यहाँ पर वो जो मंत्री हैं उनकी विभागवार बैठक करेंगे। बैठक के साथ साथ जो सौ दिन का खांचा था उसको भी देखा जाएगा। इसके अलावा जो अगले छह महीने की आयोजना है उस पर भी चिंतन किया जाएगा। और साथ ही साथ कहा जा रहा है जो बीजेपी का जो विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस को लेकर जो संकल्प पत्र था उसको दो हज़ार चौबीस तक हमको पूरा करना है, इस पर भी विचार बिंदु किया जाएगा। और साथ ही साथ एक रात्रि भोज का कार्यक्रम का आयोजन भी होगा, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री जो मंत्री हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत तमाम लोग शामिल होंगे। और रात्रि भोज के बाद लगभग लगभग नौ बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली के लिए प्रस्थान करेंगे।
जी, और क्या कुछ जानकारी है? आज सभी के साथ डिनर पर पीएम मोदी और सीएम योगी सभी रहेंगे कैबिनेट मंत्रियों के साथ, तो कितना महत्वपूर्ण पल रहेगा ये सभी मंत्रियों के लिए, क्योंकि सीएम के साथ तो पहले भी भोज कर चुके हैं, लेकिन आज योगी कैबिनेट के साथ भी भोज करते हुए नजर आएंगे प्रधानमंत्री।
देखिए, दूसरी बार सत्ता की कुर्सी पे आसीन हुए हैं और आसीन होने के साथ साथ तमाम जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव के चलते यहाँ पर यह प्रयास किया जा रहा है कि जो उनका संकल्प पत्र था उसको दो हज़ार सत्ताईस तक नहीं लेके जाना, उसको दो हज़ार चौबीस में ही पूरा करना है, जो दो हज़ार बाईस के संकल्प पत्र जारी किया था।
जी जी
और यहाँ पर मैंने आपको बताया लगातार जिस तरह से योगी सरकार तो दूसरा कार्यकाल है, सौ दिन की योजना के हिसाब से, छह महीने की योजना के हिसाब से, तीन साल की, इस तरह से उन्होंने योजना बना रहे हैं, उसकी लगातार बैठक हो रही है। इसके साथ इसके अलावा जो मंत्री है उनको भी मंडलीय प्रभारी के रूप में अलग अलग जिलों में भेजा जा रहा है और जानकारी प्राप्त कराई जा रही है कि वहाँ पर क्या स्थिति है, किस तरह की योजना चल रही है, क्रियान्वयन किया जा रहा है, समीक्षा की जा रही है। तो ये अलग तरह की पहल हो रही है और उस पहल का आज प्रस्तुतिकरण भी होगा और प्रधानमंत्री सभी मंत्रियों का यहाँ पर जो रिपोर्ट कार्ड है वो भी चेक करेंगे। सौ दिन की जो जो रूट प्लान है उसको कैसे काम हो रहा है, छह महीने की जो कार्य योजना है उस पर कैसा काम हो रहा है और साथ ही साथ दो हज़ार चौबीस के लिए क्या तैयारियां है, जनता के बीच कैसे जाना है और जनता को अपने बात बताना है, किस तरह के प्रधानमंत्री लगातार काम करते नजर आ रहे हैं, मोदी सरकार लगातार काम कर रही है, जिस तरह से उनकी तमाम योजनाएं हैं वो सब चर्चा के विषय हो, उस योजनाओं को कैसे और अच्छा क्रियान्वयन करना है ये चर्चा का विषय होगा। और निश्चित रूप से यहाँ पर जो बैठक होगी वो बहुत अहम होगी, क्योंकि इस, इस बैठक के माध्यम से तमाम जो टिप्स हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर मंत्रियों को देते नजर आएंगे।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे। तो प्रधानमंत्री का ये दौरा काफी अहम माना जा रहा है क्योंकि हर दौरा उनका किसी न किसी उद्देश्य के लिए होता है और आज योगी कैबिनेट के साथ मुलाकात करेंगे, रात्रि भोज करेंगे और उनको कुछ अहम दिशा निर्देश भी देते हुए नजर आएंगे। सी एम योगी ने अफसरों को सख्त निर्देश दिए हैं। सभी बहुमंजिला भवनों, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, अस्पताल की जांच के आदेश दिए हैं। साथ ही अफसरों को निर्देश दिए, साथ ही अग्निशमन व्यवस्थाओं का निरीक्षण करने के भी आदेश दिए हैं और कहा है कि इसके साथ ही जो जरूरी मानदंड है उनका भी पालन किया जाए। साथ ही टीम नाइन के साथ भी सी एम योगी आदित्यनाथ ने आज बैठक करी और अफसरों को निर्देश दिया और कहा कि जहां कोविड केस मिले हैं वहां मास्क लगाना अनिवार्य हो। साथ ही सार्वजनिक स्थलों पर फेस मास्क लगाना अनिवार्य कराया जाए। बूस्टर डोज को लेकर भी उन्होंने जरूरी निर्देश दिए हैं। सी एम योगी आदित्यनाथ ने बूस्टर डोज लगाए जाने में और तेजी लाई जाए, इसको लेकर भी अधिकारियों को कहा। सी एम योगी ने प्रशासन और पुलिस के अफसरों को भी निर्देश दिए हैं। पुलिस के अफसरों को जनता से अच्छा समन्वय बनाने के निर्देश दिए गए हैं सी एम द्वारा। साथ ही अधिकारी जनप्रतिनिधियों के फोन नहीं उठाए जाते हैं, जिसको लेकर भी सी एम ने फटकार लगाई है और सुधार करने को कहा है। लापरवाही होने पर कार्रवाई की बात भी कही गई है सी एम द्वारा। साथ ही कानून व्यवस्था को और बेहतर बनाने को लेकर पुलिस के प्रति आम जनता में विश्वास और मजबूत हो, इसके लिए भी कहा गया है। तो सी एम योगी आदित्यनाथ ने आज अपनी टीम नाइन के साथ बैठक करी, साथ ही पुलिस अधिकारियों को भी जरूरी दिशा निर्देश दिए हैं। इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, सी एम योगी आदित्यनाथ ने आज कई अहम निर्देश दिए। जिस तरह से बिल्डिंग्स में मानक पूरे नहीं होते हैं और हादसों का शिकार होती है, उसको लेकर भी निर्देश दिए हैं। बहुमंजिला इमारतों को लेकर जो निर्देश दिए गए हैं उसको किस तरह से देखते हैं?
जी शिखा, आपको बता दें कि दिल्ली के मुंडका में जो अग्निकांड हुआ था एक इमारत के अंदर में, उसको देखते हुए जो सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं वो कहीं ना कहीं सख्त नजर आए हैं और उन्होंने फायर सेफ्टी डिपार्टमेंट को, जो फायर पुलिस है उसको साफ तौर पे निर्देश दिए गए हैं कि जो बहुमंजिला इमारतें हैं, साथ ही साथ हॉस्पिटल है, कॉम्प्लेक्स है, जिन वहीं अगर बात करें तो स्कूल है, इन सब जगहों पे फायर सेफ्टी जो अग्निशमन के पेपर होते हैं उनको तत्काल प्रभाव से जांच किया जाए। साथ ही साथ जहां पे जो फायर सेफ्टी के नॉर्म्स हैं उसको अगर नहीं माने जा रहे हैं तो उनको उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। वहीं आपको बताएं कि जो भी फायर ब्रिगेड हैं, प्रदेश भर में फायर ब्रिगेड के डिपार्टमेंट हर एक जिलों में है, उनको निर्देश दिए गए हैं कि आप तत्काल प्रभाव से सक्रियता के साथ काम करें। वहीं आपको बताएं कि हाल ही में जो दिल्ली में घटना हुआ उसके बाद योगी आदित्यनाथ की तरफ से यह फैसला लिया गया है। जय शिखा।
जी, कोविड नाइनटीन के मामले भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिसको लेकर टीम नाइन के साथ एक बार फिर सी एम योगी आदित्यनाथ ने बैठक करी है, जरूरी दिशा निर्देश देते हुए नजर आए हैं। ये कितना अहम रहा?
जी शिखा, अगर देखें तो जो कोविड के केसेस धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं उसको लेकर मुख्यमंत्री द्वारा जो कोविड प्रबंधन को लेकर जो टीम नाइन की टीम बनाई गई थी उसकी बैठक की गई और बैठक में ये निष्कर्ष निकाला गया कि जिन जगहों पे कोविड के केसेस ज्यादा आते हैं वहां पे जो कोविड प्रोटोकॉल है उसे सख्ती से पालन कराया जाए, साथ ही साथ मास्क को पूरी तरह से अनिवार्य किया जाए और जिन जगहों पर केसेस की संख्या ज्यादा होंगी वहां पे ये नियम लगाए गए हैं। वहीं अगर बात करें तो अगर उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश की राजधानी और जो भी ऐसे जगह हैं जहां दूर दराज से लोग आते हैं, साथ ही साथ जहां पे पॉपुलेशन ज्यादा है उन सब जगहों पे केसेस ज्यादा आ रहे हैं तो वहां खास तौर पे इन सब नियमों को पालन कराया गया है। वहीं अगर देखें तो ग्रामीण इलाकों में भी अगर बात कही गई है कि ग्रामीण इलाकों में भी अगर ऐसे केसेस आते हैं तो वहां पे पूरी सख्ती से पालन कराया जाए और कोविड को रोकने के लिए हर एक जो प्रयास किया जा रहा है उसमें भागीदार बना जाए। जय शिखा।
बूस्टर डोज को लेकर भी सी एम योगी ने चेताया है, क्योंकि बूस्टर डोज लगवाने में लोग भी ढिलाई कर रहे हैं और ज्यादातर जगह पे ये मिल भी नहीं रही है, तो इसको लेकर भी चेताया है सी एम ने। कितना जरूरी है समय पर बूस्टर डोज लेना अब?
जी शिखा, अगर बात करें तो पहली और दूसरी डोज लगभग लोगों ने लगवा ली है और इस, अगर वही बात करें तो जिन्होंने नहीं लगवाई है तो मुख्यमंत्री और तमाम जो स्वास्थ्य विभाग से जुड़े, महकमे से जुड़े लोग हैं उनकी तरफ से आग्रह किया गया है कि आप एन जी ओज का सहायता लें और लोगों को जागरूक करें कि वो टीके लगवाएं। साथ ही अगर बात की जाए तो बीते दिनों सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से कहा गया कि बूस्टर डोज को लेकर जो थोड़ी ढिलाई दिख रही है उसमें तेजी लाया जाए और बूस्टर डोज की जो लगाने की प्रक्रिया है उसमें तेजी लाकर और जल्द से जल्द सभी को बूस्टर डोज भी लगाया जाए लगाया जाए। वहीं अगर बात की जाए बच्चों की वैक्सीन की तो बच्चों की वैक्सीन में भी तेजी लाने की बात कही गई है और साथ ही साथ अगर देखें तो पहली डोज लगभग बच्चों ने लगवा ली है। अभी अभी अगर बात करें तो स्कूलों के अंदर में गर्मी की छुट्टियां चल रही हैं तो कहीं ना कहीं इसको देखते हुए मुख्यमंत्री की तरफ से निर्देश दिए गए हैं कि जल्द से जल्द टीके लगाए जाए बच्चों के और जिन्होंने दोनों डोज लगा दिए उसे बूस्टर डोज लगाने के लिए जल्द से जल्द उन्हें लगवाने का काम किया जाए। साथ ही उन्होंने कहा है कि विशेष खर जो एन जी ओ है उनके सहायता लेते हुए उन्होंने कहा है कि एन जी ओ लोगों को अवेयर करे बूस्टर डोज को लेकर और लोग जैसे पहली डोज लगवाएं उसी तरह से सक्रियता के साथ बूस्टर डोज को भी लगवाएं, जिससे कोविड को रोकथाम हो सकेगा।
जी।
जी शिखा।
जी विभांशु, प्रशासन और पुलिस के लिए भी जरूरी निर्देश दिए आज सी एम योगी आदित्यनाथ ने, क्योंकि ये देखा जाता है कि जनता और पुलिस के बीच समन्वय नहीं होता है, इसको लेके भी निर्देशित किया गया है। क्या कुछ जानकारी है?
जी शिखा, अगर बात करें तो हाल ही के दिनों में ऐसी कुछ घटनाएं आई हैं जिसमें खाकी कहीं ना कहीं शर्मसार हुई है, तो इसको देखते हुए सूबे के मुख्यमंत्री की तरफ से कहा गया है कि जनता और जो पुलिस है दोनों के बीच समन्वय बनाकर और काम को करें या पूरे पारदर्शिता से करें और कानून को स्थापित करने के लिए हर एक प्रयास किया जाए। उसी क्रम में जो तमाम पचहत्तर जिलों के, यू पी के पचहत्तर जिले हैं, इन सभी जिला के जो पुलिस के आला अधिकारी हैं उनको निर्देश दिए गए हैं। साथ ही साथ सभी एस पी और जहां कमिश्नरेट लागू है वहां निर्देश दिए गए हैं कि कोई भी अगर फरियादी आए तो उसके पूरी सक्रियता के साथ और समन्वय बनाकर उनकी जो पीड़ा है उनको सुने और उन्हें न्याय दिलाए। तो कहीं ना कहीं देखें तो जो लॉ एंड ऑर्डर है वो सुधारने को लेकर साथ ही साथ जनता की समस्याओं को निदान को लेकर मुख्यमंत्री की तरफ से निर्देश दिए गए हैं। और देखने वाली बात ये होगी कि आए दिन वीडियोज वायरल होते हैं जिसमें ऐसे पीड़ित जाकर थानों की चक्कर लगाते हैं, उनके एफ I R नहीं होते हैं, ना ही उनकी प्रार्थना पत्र को लिया जाता है।
जी
तो कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री इन सब चीजों को लेकर संज्ञान में लेते हुए ऐसे निर्देश दिए गए हैं और जल्द ही मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद जो पचहत्तर जिले हैं वहां की पुलिस इसको पूरी तरह से इस पे काम करेगी। जी शिखा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे लखनऊ से। वहीं अब खबर गोरखपुर से है, जहां I M A Gorakhpur एवं मेदांता लखनऊ के संयुक्त तत्वाधान में एक संगोष्ठी का आयोजन एक निजी होटल में हुआ। संगोष्ठी में I M A Gorakhpur और मेदांता लखनऊ के डॉक्टरों ने विभिन्न विषयों पर व्याख्यान प्रस्तुत किया। I M A अध्यक्ष डॉक्टर शाही ने बताया कि इस तरह के कार्यक्रम से हम सभी डॉक्टरों को उपचार की नई नई विधियों की जानकारी होती है और I M A हर महीने इस तरह के साइंटिफिक कार्यक्रमों का आयोजन करता रहता है। इसके साथ ही I M A Gorakhpur की जनरल बॉडी मीटिंग हुई, जिसमें सभी कमेटियों की रिपोर्ट प्रस्तुत की गई। और इस मामले में क्या कुछ कहा है वो भी आपको सुनाते हैं।
इस इस जो कार्यक्रम का मेन उद्देश्य ये है कि हम इस अवेयरनेस को बढ़ाएं कि अगर किसी को पक्षाघात होता है तो उसको हम चौबीस घंटे के अंदर जल्द से जल्द ऐसे अस्पताल में ले जाएं जहां सारी सुविधा उपलब्ध है। ये इसका उद्देश्य है।
पहला यहाँ से ईस्टर्न पार्ट ऑफ यू पी से बहुत पेशेंट को दिल्ली जाना पड़ता था। अभी काफ़ी पेशेंट, काफ़ी कम लोग दिल्ली जाते। लखनऊ में सारी फैसिलिटी जो दिल्ली में अवेलेबल है सारी फैसिलिटी हम दे रहे हैं और किफ़ायती दरों में सारे ऑपरेशन हो रहे हैं। इनका पोस्ट ऑफ केयर भी अच्छे से हो रहा है। गोरखपुर से लखनऊ जाने में इतना परेशानी भी नहीं है जितना दिल्ली जाना में पड़ता है। तो ये बहुत बड़ी फायदा होगा इस प्रांत का लोगों को।
आ, इस कार्यक्रम का जो मेन पर्पज़ है वो ये रहेगा कि जो यहाँ के डॉक्टर्स हैं या जो बाकी के पेशेंट पॉपुलेशन है या लोग हैं, उनको हम लोग एक इम्पॉर्टेंट बीमारी, जिसे हम अपनी भाषा में स्ट्रोक बोलते हैं और जनरल भाषा में लकवा मारना बोलते हैं, उसके बारे में और उससे हो रहे इलाजों के बारे में, उसके लिए जो इलाज अभी उपलब्ध हैं बड़े सेटअप्स में, बड़े शहरों में, उसके बारे में अवगत कराने के लिए।
का आयोजन हुआ है और इससे स्वास्थ्य सुविधाओं को और बेहतर करने में भी मदद मिलेगी। I M A और मेदांता के द्वारा इस संगोष्ठी का आयोजन किया गया है। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए गोरखपुर से संवाददाता हिमांशु जुड़ चुके हैं। हिमांशु, इस कार्यक्रम के दौरान क्या कुछ देखने को मिला, किन अहम चीजों पे बात की गई?
बिल्कुल शिखा, बता दें कि I M A और मेदांता लखनऊ के डॉक्टरों का जो है संयुक्त रूप से तत्वावधान में ये संगोष्ठी आयोजित की गई थी, जिसमें डॉक्टरों को नई नई चीजें एक दूसरे को शेयर करने को और मिली और उनको बताया गया है कि किस तरह से किस बीमारियों का इलाज किया जाए। जैसे कि मेदांता के डायरेक्टर गौरांग जो हैं, गौरांग मजूमदार, वो भी आए हुए थे। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि बच्चों में जो होता है वो अनुवांशिक रूप से बीमारियां जाती हैं, जिसकी वजह से उनको ऑपरेशन किया जा सकता है, वो ऑपरेशन से सही किया जा सकता है, लेकिन सही इलाज ना मिलने से बच्चों की बीमारियां ठीक नहीं हो पाती। तो ऐसे में पूर्वांचल को बहुत बड़ा तोहफा मिल सकता है, इससे बहुत सुविधाएं मिल सकती हैं, क्योंकि पूर्वांचल के आसपास के जितने भी जिले हैं वहाँ के जो भी डॉक्टर्स होंगे वो यहाँ पे गोरखपुर भेज सकते हैं बच्चों को और उनका इलाज यहाँ करवा सकते हैं। और जरूरत पड़ने पे अच्छे इलाज के लिए जिनको दिल्ली जाना पड़ता था वो लखनऊ जाकर के आराम से कम लागत में अपनी बजट के अनुसार ही अपना जो है इलाज करा सकते हैं।
जी, इस तरह के कार्यक्रम, साइंटिफिक कार्यक्रमों का आयोजन हमेशा होता रहता है हिमांशु, तो इससे डॉक्टरों में और क्या कुछ बदलाव देखने को मिलते हैं और जनता के प्रति जो काम करते हैं, सराहनीय काम करते हैं डॉक्टर, उससे बाकी लोगों को भी प्रेरणा मिलती है?
और इसके जी बिल्कुल, डॉक्टरों को एक तो होता है कि सीनियर जो वरिष्ठ डॉक्टर्स हैं उनसे मिलकर के उनको नई नई जागरूकता पता पता चलती है, कैसे उनको किस बीमारियों का किस तरीके से इलाज करना है। और साथ ही आपको बता दें शिखा कि जैसे स्ट्रोक जो बीमारी है, एक लकवा मारना जिसको कहा जाता है, ये चालीस के बाद अमूमन आम हो जाती है। और चूंकि जलवायु और परिवर्तन और रक्तचाप और शुगर की बीमारियां हैं, इनसे जो है ज्यादातर ऐसे चालीस के पार के लोगों को हो जाता है, लेकिन सही इलाज नहीं पता चलता है उनको, तो ऐसे में लकवाग्रस्त हो जाने से उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। लेकिन डॉक्टरों का साफ कहना है कि अगर चार घंटे के अंदर उनको जो है कुछ ऐसे दवाइयां, इंजेक्शन हैं जो दे दिया जाए तो काफी हद तक स्ट्रोक को कम किया जा सकता है। इसके साथ ही अगर सही समय पर चौबीस घंटे के अंदर उनको लखनऊ, चूंकि दिल्ली आने में काफी दिक्कत होगी, तो जागरूक करने की जरूरत है जनता को कि जल्द से जल्द अच्छे से अच्छे डॉक्टरों को संपर्क करें अपने और वो उसका चिकित्सा सुविधा का लाभ उठा सके।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता हिमांशु जुड़े थे गोरखपुर से।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।